हेलो फ्रेंड्स, कैसे आप सब? एक बार फिर से स्वागत है आपका हमारे YouTube channel शिखर Study Point पर। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम देखेंगे परीक्षा वाणी के टॉप 15 प्रश्न जो कि आपके आगामी एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण होंगे। दोस्तों इसमें 10 क्वेश्चन लिखित रूप से और 5 क्वेश्चन आपको अंत में मौखिक रूप से बताए जाएंगे और एक्सप्लेन के साथ दोस्तों लगभग लगभग आपसे 30 से 35 के बीच में लगभग प्रश्न बन जाते हैं। हमारी वीडियो हर रोज़ आती है, तो दोस्तों अगर आपने अभी तक के पार्ट नहीं देखे हैं तो आप प्लेलिस्ट में आकर देख सकते हैं। और 15 क्वेश्चन के बाद दोस्तों आपके 15 में से कितने सही हुए आपको उसका स्कोर कमेंट बॉक्स में बताना होता है। तो चलिए आज का पहला प्रश्न शुरू करते हैं। तो जो लोग उत्तराखंड पुलिस की तैयारी कर रहे हैं दोस्तों, अब आपके पास भी समय बहुत कम है। जो लोग अभी रानीखेत में भर्ती देखने गए हैं तो दोस्तों अगर यहाँ आपका चयन हो जाता है तो फिर आपको पीछे मुड़ के देखने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। आज मतलब कि आज भी भर्ती थी उधर लगभग अभी पिथौरागढ़ और कुमाऊँ नहीं, पिथौरागढ़ और चंपावत की पहली भर्ती हो रही है। सबसे पहले पिथौरागढ़ की हो रही है, चंपावत, फिर उसके बाद बाकी जो और ज़िले हैं कुमाऊँ की भर्ती अभी रानीखेत में चल रही है। तो शुरू करते हैं। आज का पहला प्रश्न है, पवित्र तीर्थ स्थल तालेश्वर किस नदी के संगम पर स्थित है? आपसे पूछा गया है दोस्तों कि पवित्र स्थल, पवित्र तीर्थ स्थल तालेश्वर किस नदी के संगम पर स्थित है? सरयू व कटिपानी गाड़, अगला ऑप्शन है कि काली नदी व कटिपानी गाड़, कोसी व गरुड़ गंगा, गौरी व शारदा। अब दोस्तों इसका जो सही उत्तर होगा गौरी वो फिर शारदा। ये भी शारदा की जगह यहाँ पर काली कर लें तो अब आपके मन में आ गया होगा कि ये कहाँ पर होगा। तो गौरी व काली या फिर गोली मतलब कि इसको शारदा नाम के जाना जाता है, तो ये कहेंगे कि कहाँ पर, जौलजीबी पर। जौलजीबी, जौलजीबी में दोस्तों मेला भी लगता है पंडित नेहरू जी के जन्मदिवस के अवसर पर। उनका जन्मदिवस 14 नवंबर को, और 14 नवंबर से लगभग 19-20 नवंबर तक चलता है। और इसकी शुरुआत की थी 1914 में गजेंद्र बहादुर सिंह ने। अगला ऑप्शन है कि कोसी व गरुड़ गंगा। अब कोसी व गरुड़ गंगा, अब गरुड़ गंगा कहाँ बहती है? तो ये बागेश्वर में बहती है। तो कोसी भी बहती, तो कोसी और गरुड़ गंगा तो ये हो जाएगा कौसानी में, ऑप्शन सी हो जाएगा कौसानी में। तो इसका सही उत्तर होगा दोस्तों तालेश्वर जो है ये काली नदी वो कटिपानी गाड़ के संगम पर है तालेश्वर। ये तालेश्वर दोस्तों अल्मोड़ा वाला अलग है। जो अल्मोड़ा वाला जो तालेश्वर दोस्तों, तालेश्वर ताम्रपत्र प्राप्त हुए थे, पौरव वंश से संबंधित थे वो, वो 1915 के आसपास प्राप्त हुए थे। वो तालेश्वर ताम्रपत्र अलग है। ये दोस्तों तालेश्वर जो है ये तालेश्वर काली नदी वो कटिपानी गाड़, यानी कि ये कहाँ स्थित होगा? ये पिथौरागढ़ में होगा। पिथौरागढ़ जहाँ झूला घाट है, झूला घाट के आसपास में ही है, वहाँ जनेऊ संस्कार ये सब चूड़ाकर्म आदि सब होते हैं। ये आपको बिल्कुल याद रखना है। अल्मोड़ा वाला तालेश्वर अलग है, अल्मोड़ा वाला जो तालेश्वर ताम्रपत्र दोस्तों वो पौरव वंश से संबंधित थे वो अलग है, तो ये अलग है। तो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। उम्मीद करता हूँ ये आपको पूरा समझ में आ गया होगा और आपका भी प्रश्न सही हुआ होगा।
अगला प्रश्न है दोस्तों कि उत्तराखंड राज्य में ज्वालामुखी मिट्टी पाई जाती है। अब तक दोस्तों जो मिट्टी है यहाँ से एक आध प्रश्न पूछ देता है और एग्जाम में हमारा पढ़े नहीं रहते तो मतलब कि कन्फ्यूजन, पढ़े भी रहते तो कन्फ्यूजन हो जाती है। तो अब मैंने मिट्टी से भी जो है मिट्टी वाला जो चैप्टर है वहाँ से भी प्रश्न लिया है और धीरे धीरे भूमि बंदोबस्त से भी अगले पार्ट में क्वेश्चन लाते रहूँगा आपके लिए, जो कि इंपॉर्टेंट प्रश्न एग्जाम की दृष्टि से। उत्तराखंड राज्य में ज्वालामुखी मिट्टी पाई जाती है, भाबर क्षेत्र, शिवालिक पहाड़ी या फिर भीमताल या फिर इनमें से कोई नहीं। तो ज्वालामुखी मिट्टी पाई जाती है भीमताल में, तो भीमताल आपका ऑप्शन सी में है, तो ऑप्शन सी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। और भी दोस्तों जैसे भूरी, लाल, पीली मिट्टी पाई जाती है, वो भी नैनीताल हो गया और मसूरी हो गया, चक्राता, यहाँ सब पाई जाती है। कौन सी मिट्टी? भूरी, लाल, पीली मिट्टी। अब ये जो भाबर वाला है ऑप्शन नंबर ए, तो यहाँ दोस्तों वो पाली मिट्टी पाई जाती है, जैसे कंकड़ पत्थर होंगे उसमें और जैसे कि मोटे बालू हो सकते हैं उसमें, तो वो हो जाएगी भाबर वाली मिट्टी। बाकी शिवालिक पहाड़ी में दोस्तों यहाँ पाई जाती है टर्सरी मिट्टी, तो ये आपको बिल्कुल याद रखना है। तो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। दोस्तों जिन्होंने अभी तक उत्तराखंड पुलिस के पुराने पेपर नहीं देखे हैं तो प्लेलिस्ट में आपको मिल जाएंगे। फिजिकल की वीडियो नहीं देखी है तो वो भी आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएगी। और बाकी जो लोग अगर आपने दोस्तों उत्तराखंड पुलिस में जैसे कि बहुत सारी वीडियो बनी हुई है तो आप प्लेलिस्ट में आके देख सकते हैं। तो अगला इंपॉर्टेंट प्रश्न है कि गंगोत्री में भूस्खलन की घटना कब हुई थी? अब दोस्तों गंगोत्री में भूस्खलन की घटना कब हुई थी, तो ये एग्जाम यहाँ पर आपसे प्रश्न पूछा गया है। तो दोस्तों मैंने वीडियो को इसलिए रोका, लेकिन मुझे लगा कि लेकिन भूस्खलन तो टाइपिंग एरर होगी, लेकिन यहाँ पर है भूकंप, भूकंप। तो आप यहाँ पर कर लीजिए भूकंप की, गंगोत्री में भूकंप की घटना कब हुई थी या गंगोत्री में भूकंप कब आया था। तो दोस्तों गंगोत्री कहाँ है? तो यह है उत्तरकाशी में, तो ये अब आपको बताना है। बाकी जो भूस्खलन दोस्तों जो प्रसिद्ध है, लगभग लगभग दो तीन बार पूछा गया कि 18 सितंबर 1880 को नैनीताल में भूस्खलन वाली घटना, ये कई मतलब आप लोग कहेंगे कि डेट नहीं आ रही, तो सीधे सीधे दोस्तों 18 सितंबर पूरा याद रखिए, 18 सितंबर 1880 को नैनीताल में भूस्खलन की घटना, इसे आप बिल्कुल याद रखिए। बाकी गंगोत्री में भूस्खलन कब आया था? तो दोस्तों 1816, 1916, 1803 या फिर 1937। तो यहाँ पर भूकंप है, ये लिखने की वजह से मैंने भी भूस्खलन पढ़ दिया मैंने भी। तो इसका सही उत्तर है दोस्तों गंगोत्री में भूकंप आया था जो 1816 में। अगर डेट आएगी तो 28 मई 1816, तो कम से कम 28 मई याद ना हो तो 1816 तो आप ज़रूर याद करने की कोशिश करें। बाकी जो अगला ऑप्शन है 1916 में जो भूकंप आया था 1916 में, ये पिथौरागढ़ में है, ये आपको बिल्कुल याद रखना है। बाकी उत्तरकाशी में जो भूकंप आया था दोस्तों ये भी 1803 में आया था और ये 1803 वाला है जो कि लगभग लगभग 22 मई में, हाँ 22 मई 1803 को उत्तरकाशी में। और 1937 में दोस्तों ये आया था कहाँ? देहरादून में, देहरादून में। और 1803 में दोस्तों बद्रीनाथ में भी भूकंप आया था, बद्रीनाथ में।
बद्रीनाथ, तो ये आपको बिल्कुल याद रखना है, बद्रीनाथ में भी और उत्तरकाशी में भी। यहाँ 1803 में ही है, वहाँ आया था, ये आपको बिल्कुल याद रखना है। बाकी जो बद्रीनाथ वाला है वो सितंबर के माह में, सितंबर 1803 में, और बाकी जो अभी आपको बताया मैंने उत्तरकाशी वाला वो मई 1803 का है। तो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, ज्वालादत्त जोशी ने कांग्रेस के किस अधिवेशन में भाग लिया था? इंपॉर्टेंट प्रश्न है, ज्वालादत्त जोशी ने कांग्रेस के किस अधिवेशन में भाग लिया था? पहला अधिवेशन, दूसरा अधिवेशन, तीसरा या फिर सभी में? तो दोस्तों इसका सही उत्तर है ज्वालादत्त जोशी ने कांग्रेस के, पहले तो दोस्तों पहली बात की एक क्वेश्चन यही बन जाता है कि कांग्रेस की स्थापना कब हुई थी, तो अठारह सौ पिचासी में, अट्ठाईस दिसंबर अठारह सौ पिचासी को। अगर डेट आएगी तो ये है। अब आपको याद रखना कि कौन से अधिवेशन में इन्होंने भाग लिया था। तो पहला अधिवेशन हुआ था तो अठारह सौ पिचासी, तो इन्होंने लिया था दोस्तों कौन से अधिवेशन में? दूसरे अधिवेशन में भाग लिया था, जो कि कब हुआ था? अठारह सौ छियासी में। अगर अठारह सौ छियासी में या फिर इस तरह से आएगा कि कांग्रेस के कौन से अधिवेशन में से उस समय होते थे कि कलकत्ता अधिवेशन, मद्रास अधिवेशन और जैसे कि लखनऊ अधिवेशन, तो इस तरह से अधिवेशन होते थे। तो किस अधिवेशन में आएगा तो, तो दूसरा अधिवेशन में इन्होंने भाग लिया था ज्वालादत्त जोशी ने। तो ये अधिवेशन था दोस्तों कौन सा? कलकत्ता अधिवेशन। कलकत्ता अधिवेशन अठारह सौ छियासी में हुआ था, ये आपको बिल्कुल याद रखना। और भी उत्तराखंड से लगभग दो लोगों ने और भी भाग लिया था। तो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन ये इंपॉर्टेंट है और बहुत से लोग इसमें गलती करने वाले हैं और एग्जाम में भी गलती होती है कि क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ी लोकसभा सीट है हरिद्वार, अल्मोड़ा, पौड़ी या फिर नैनीताल। अब कुछ लोग सोचेंगे कि अल्मोड़ा में जैसे अल्मोड़ा में आता है कि क्या बागेश्वर भी अल्मोड़ा में आता है, पिथौरागढ़ भी आता है, चंपावत भी आता है, तो इस क्षेत्रफल सबसे बड़ा, कई लोग इसको करके आगे बढ़ जाएंगे। कई लोग पौड़ी को करेंगे, फिर नैनीताल, नैनीताल उधम सिंह नगर नैनीताल, फिर हरिद्वार करेंगे, कई हरिद्वार देहरादून। तो दोस्तों इसका सही उत्तर है क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ी लोकसभा सीट है ये है पौड़ी। पौड़ी ये आपको बिल्कुल याद रखना है। अब कैसे, थोड़ा सा दोस्तों मैं आपको बता दूं कि क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ी लोकसभा सीट है पौड़ी, आपको एग्जाम बिल्कुल सही करना है। मतदाताओं की दृष्टि से, मतलब कि जो मत देते हैं अठारह के अठारह प्लस, मतलब कि अठारह साल से ज़्यादा ऊपर के, तो मतदाताओं की दृष्टि से सबसे छोटी लोकसभा सीट है कौन सी? पौड़ी। तो पौड़ी का क्षेत्रफल बड़ा है और मतदाताओं की दृष्टि से सबसे छोटी सीट है। बात करते हैं हरिद्वार की दोस्तों, जो हरिद्वार सीट है ये क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे छोटी सीट है। क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे छोटी सीट है। क्षेत्रफल सबसे बड़ी सीट कौन सी है? तो पौड़ी है। छोटी सीट है हरिद्वार है। और मतदाताओं की दृष्टि से सबसे बड़ी सीट कौन सी है? तो वो हरिद्वार है मतदाताओं की दृष्टि से। तो ये आपको बिल्कुल याद रखना है। उम्मीद करता हूँ सारे आपके कंफ्यूजन दूर हो गए हो गए होंगे। एक बार फिर से सुनिए कि क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ी लोकसभा सीट पौड़ी, मतदाताओं की दृष्टि से सबसे छोटी लोकसभा सीट पौड़ी। अब क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे छोटी लोकसभा सीट हरिद्वार, मतदाताओं की दृष्टि से सबसे बड़ी लोकसभा सीट हरिद्वार। तो ये आपको बिल्कुल याद रखना है। बाकी अल्मोड़ा सीट एससी के लिए है, एकमात्र, जैसे पाँच, कुल पाँच लोकसभा की सीटें हैं तो उनमें दोस्तों अल्मोड़ा की जो सीट है एससी के लिए आरक्षित है और एससी के लिए इसे 2009 में घोषित किया गया था, एससी सीट 2009 में बनी थी अल्मोड़ा की, तो ये आपको बिल्कुल याद रखना है। बाकी चार सीट तो यह है हरिद्वार, पौड़ी, हरिद्वार, अल्मोड़ा, पौड़ी, नैनीताल और एक और है टिहरी। तो बाकी यही पांच सीट हमारी लोकसभा की हैं। ये भी कई बार एग्जाम में बन चुका है प्रश्न कि लोकसभा की कितनी सीटें हैं और राज्यसभा की कितनी सीटें हैं, तीन सीटें हैं, ये भी एग्जाम में बन चुका है। तो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। बाकी मैं अभी कौन-कौन कहाँ से है तो इनके भी नाम बताऊंगा तो वीडियो फिर और लंबी हो जाएगी। तो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन दोस्तों इंपॉर्टेंट है, ये आपका जीके में भी काम आएगा और uttarakhand gk में भी काम आएगा, ये दोनों जगह आपके लिए काम करेगा, इसलिए मैंने ये प्रश्न लिया है। इंपॉर्टेंट प्रश्न है, कई बार पूछा गया था कि कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान को प्रोजेक्ट टाइगर में कब सम्मिलित किया गया, या फिर कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान को प्रोजेक्ट टाइगर में कब शामिल किया गया, उन्नीस सौ सत्तावन में, उन्नीस सौ तिहत्तर में, उन्नीस सौ अस्सी में या फिर उन्नीस सौ छियासी में। तो उन्नीस सौ छियासी में दोस्तों पर्यावरण संरक्षण अधिनियम आया था, ये आप बिल्कुल याद रखें। उन्नीस सौ अस्सी में भी बहुत से नियम आए थे, अभी याद नहीं आ रहे मेरे को। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान को टाइगर प्रोजेक्ट टाइगर में शामिल किया गया था उन्नीस सौ तिहत्तर में। उन्नीस सौ तिहत्तर में पहला था ये, ये आपको बिल्कुल याद रखना है, भारत का पहला टाइगर मतलब कि शामिल होने वाला, तो ये आपको बिल्कुल याद रखना है। और जैसे कि उन्नीस सौ सत्तावन ऑप्शन में है, तो सबसे पहले कि कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान की स्थापना कब हुई थी, तो आठ अगस्त उन्नीस सौ छत्तीस को। बाकी आपने उन्नीस सौ छत्तीस ही पढ़ा होगा ज़्यादातर, तो मैंने फिर गूगल में देखा कि डेट क्या है, तो आठ अगस्त उन्नीस सौ छत्तीस थी। याद होता है तो ठीक है, वरना उन्नीस सौ छत्तीस याद रखिए। उन्नीस सौ छत्तीस में कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान की स्थापना हुई थी। और फिर इसको दोस्तों कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान ये एशिया और भारत का मतलब पहला टाइगर रिजर्व भी माना जाता है इसको, कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान को, मतलब कि एशिया का, मतलब एशिया कितना बड़ा आपको पता है, एशिया महाद्वीप, तो वहाँ का भी ये पहला माना जाता है। और उन्नीस सौ छत्तीस में इसकी स्थापना बताई दी मैंने कि जो उस समय गवर्नर थे हेली के नाम पर इसकी स्थापना हुई थी। फिर स्वतंत्रता के बाद यानी कि उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद इसका नाम रख दिया था क्या, रामगंगा नेशनल पार्क। तो फाइनली उन्नीस सौ सत्तावन में इसका नाम रखा गया था क्या, जो है यहाँ पर कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान, इनके नाम पर ये रखा गया था। और एक और है दोस्तों जो कि उत्तराखंड से अभी दो ही हैं जो कि प्रोजेक्ट टाइगर में शामिल हैं, और एक है राजाजी राष्ट्रीय उद्यान, राजाजी राष्ट्रीय उद्यान, तो ये है दून में और ये आठ सौ बीस वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है। और कार्बेट का है, कार्बेट का पाँच सौ बीस है, ये आपको बिल्कुल याद रखना है। तो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। बाकी दोस्तों जो कार्बेट है वो लगभग लगभग की तीन वन्य जीव को मिलाकर, जब वन्य जीव बिहारों को मिलाकर बनाया गया, जैसे कि मोतीचूर है, चीला है और राजाजी, और इसकी स्थापना हुई थी उन्नीस सौ तिरासी में। तो अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं।
कालसी स्थित अशोककालीन शिलालेख की भाषा है। कालसी स्थित अशोककालीन शिलालेख की भाषा है उर्दू, पाली, गढ़वाली, संस्कृत। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा कालसी। कालसी का है, यह है दून में, और ये दोस्तों पाली भाषा में हो जाएगा, लिपि ब्राह्मी हो जाएगी। लिपि ब्राह्मी में अशोककालीन शिलालेख, जो कि दोस्तों मतलब कि शिलालेख, शिला यानी कि पत्थर, पत्थर पर लेख, तो ये हो जाएगा। 1860 में मिस्टर जॉन फॉरेस्ट ने पढ़ा था। तो कालसी आपको बताना कि कमेंट बॉक्स में दोस्तों कालसी किस नदी के संगम पर है। अगर आपको ये आता है तो आप ये भी बता दीजिए कि लाखा मंडल किस नदी पर के संगम पर है। बाकी मैं अगली वीडियो में जरूर बताऊंगा। लाखा मंडल अगर आपको कालसी आता है ठीक है, कालसी बताइए। लाखा मंडल भी आता है तो आपको दोनों बता दीजिए कि लाखा मंडल भी किस नदी के संगम पर है, क्योंकि दोस्तों एग्जाम में पूछा गया था इसलिए ये इंपॉर्टेंट हो जाता है। बाकी दोस्तों आप लोग तैयारी करते रहिए अगर आपने जो भी फॉर्म भरे हैं, क्योंकि इस बार अच्छा मौका आया हुआ है। बहुत जल्दी अब उत्तराखंड पुलिस का जो 21 फरवरी को दोस्तों जो एग्ज़ाम होना है रैंकर्स का, कि पहले आया कि जैसे अभी ऋषि गंगा में बाढ़ आई कि पहले चल रहा था कि परीक्षा नहीं होगी, तो फाइनली दोस्तों आयोग ने जो है कि सेंटर भी बता दिए कहाँ कितने होगी, दो पालियों में एग्जाम हो रहा है, कहाँ कितने लोग होंगे, तो उनका भी अब एग्जाम होने लग गया। तो इसके बाद अब बचा कि बाकी विज्ञप्ति तैयार है, बाकी वो सब अपलोड करनी है। देखते हैं अगर इस महीने अंत तक आती है तो ठीक है, वरना नए साल मतलब कि नए साल करो मार्च में आप बिल्कुल तैयार रहिए विज्ञप्ति के लिए। जैसे ही आएगी सब कुछ आपको डिटेल में मैं बता दूंगा। बाकी आप जुड़े रहिए चैनल के साथ, पढ़ते रहिए, तैयारी करते रहिए और अपने दोस्तों के साथ वीडियो को इसको शेयर भी कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन है कि उत्तराखंड में एकीकृत ऊन विकास कार्यक्रम कब शुरू किया गया? उत्तराखंड में एकीकृत ऊन विकास कार्यक्रम कब शुरू किया गया? दो हज़ार दो तीन, दो हज़ार चार पाँच, दो हज़ार छः सात या फिर दो हज़ार पाँच छः। अगर ऐसे ऑप्शन मिल जाए तो हालत ख़राब हो जाती है अगर अच्छे से पढ़ा नहीं हो तो। तो उत्तराखंड में एकीकृत ऊन विकास कार्यक्रम दोस्तों 2004 और 5 आपका बिल्कुल 100% सही उत्तर है। एग्जाम में आएगा तो आपको बिल्कुल गलत नहीं करना है। ये दोस्तों इस वीडियो को आप टेस्ट के रूप में आपको लेना है और कितने सही हुए कमेंट बॉक्स में बताना है। बढ़ते हैं अगले को इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की तरफ। टिहरी में अंग्रेजी शिक्षा की शुरुआत करने का श्रेय जाता है, या फिर इस तरह से आएगा कि इस पंवार शासक के समय टिहरी में अंग्रेजी शिक्षा की शुरुआत हुई थी, तब आप भी आपको गलत नहीं करना है। सुदर्शन शाह, भवानी शाह, प्रताप शाह, नरेंद्र शाह। अब दोस्तों इनके समय में आपको बता दूं कि इन्हीं के समय टिहरी में सर्वप्रथम पुलिस विभाग की भी स्थापना हुई थी। पुलिस विभाग की भी स्थापना हुई थी। अगर पुलिस विभाग माना अंग्रेजी शिक्षा वाला ना आए तो पुलिस विभाग की स्थापना आगे, क्योंकि आप पुलिस एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं और भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा प्रताप शाह। प्रताप शाह अठारह सौ इकहत्तर से अठारह सौ उस समय मतलब कि अठारह सौ इकहत्तर के समय शायद ये इनकी इसकी शुरुआत की थी प्रताप शाह ने। तो भवानी शाह, भवानी शाह दोस्तों इनके संबंध में एक याद रखें कि इनके बारे में भवानी शाह ने देवप्रयाग, जो कि देवप्रयाग टिहरी में है, इन्होंने संस्कृत पाठशाला की स्थापना की थी भवानी शाह ने। और नरेंद्र शाह के बारे में तो बहुत सी चीज़ें हैं, बहुत सी जो कांड है जैसे तिलाड़ी कांड, पेशावर कांड और जो भी जैसे श्रीदेव सुमन, टिहरी राज्य प्रजामंडल, सब कुछ नरेंद्र शाह के समय है। और बाकी सुदर्शन शाह जो कि टिहरी रियासत के प्रथम राजा थे, इनके बारे में भी बहुत कुछ है।
बाकी डिटेल में बात करेंगे। सुदर्शन शाह कवि लेखक भी रहे, चैतू माणको को भी संरक्षण दिया था, और भी इनके बारे में बहुत कुछ है। तो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, क्योंकि फिर वीडियो बहुत लंबी हो रही है। तो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है दोस्तों इंपॉर्टेंट है कि नैना पीक की ऊंचाई कितनी है। अब माना एग्जाम में आ गया ये, तो फिर बहुत से लोग, क्योंकि एक नंबर ऐसे ही गलत होता है और एक नंबर ऐसे ही आपको मिलता है, तो आप बहुत ऊपर आपकी रैंक चले जाती है, और एक नंबर आपका गया तो फिर आप एक हज़ार लोगों दो हज़ार लोगों में नीचे आप चले गए। तो नैना पीक की ऊंचाई है छब्बीस ग्यारह मीटर, पच्चीस सोलह मीटर, तेईस चौरासी मीटर या फिर बाईस इक्यावन मीटर। अब ऑप्शन भी ऐसे हैं कि मतलब लग रहा है कि क्या जो होगा। तो इसका सही उत्तर है नैना पीक छब्बीस ग्यारह मीटर आपका बिल्कुल सही उत्तर है। नैना पीक दोस्तों ये नैनीताल में है और नैनीताल में सबसे ऊंची चोटी है ये नैनीताल की, इसे कह सकते हैं। बाकी एक और है उधर स्नो व्यू, उसकी ऊंचाई लगभग लगभग की बाईस सौ सत्तर मीटर है। तो ये आपको बिल्कुल याद रखना है कि नैना पीक आप जरूर याद रखिए, एग्जाम में पूछे जाने की पूरी संभावना है कि नैना पीक की ऊंचाई कितनी है, छब्बीस ग्यारह मीटर। तो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। ये क्वेश्चन भी दोस्तों सीधे सीधे पूछा गया था एग्जाम में कि कौन सी जनजाति भूमियाल देवता की पूजा करती है। अब इतने सारे देवता हैं, सिर्फ एक देवता उठा के आपको दे दिया कि एग्जाम में इस देवता की पूजा कहाँ कौन सी जनजाति के द्वारा की जाती है, जाड़, बोक्सा, भोटिया या फिर थारू। तो भूमियाल भौ से भौ याद रखिए, ऑप्शन नंबर सी, तो भोटिया। तो भू और भो, तो ये आप इसे याद रखिए, फर्स्ट फर्स्ट बिल्कुल गलत नहीं होगा। तो ये भोटिया जनजाति के द्वारा दोस्तों इसकी पूजा की जाती है, किस देवता की, भूमियाल देवता की। बाकी भोटिया आपको पिथौरागढ़ में मिल जाएंगे, चमोली में जो जाड़ है उत्तरकाशी में मिल, ये यहाँ रहते हैं। और बोक्सा बोक्साड़ क्षेत्र ये उधम सिंह नगर यहाँ आपको मिल जाएंगे देखने को। और थारू जनजाति जो रहती है ये खटीमा में आपको उधम सिंह नगर में यहाँ रहती है। तो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। बाकी जौनसारी देहरादून में। अब आप लोग कहेंगे कि क्वेश्चन कम हो गए, जैसे कि मैंने कहा था कि दस क्वेश्चन स्क्रीन पर और पाँच क्वेश्चन मौखिक रूप से जो कि इंपॉर्टेंट होते हैं। ग्यारह क्वेश्चन सुनिए कि ह्वेन सांग ने मोरध्वज को किस नाम से संबोधित किया था। अब पहली बात तो याद रखिए कि मोरध्वज है क्या, मोरध्वज किसका प्राचीन नाम है, आपके मन में आ जाना चाहिए मोरध्वज किसका प्राचीन नाम है, कोटद्वार का। कोटद्वार, कोटद्वार खो नदी के किनारे है, खो नदी को प्राचीन में कौमुदी कहा गया। बहुत सारे फैक्ट हैं, किसी और वीडियो में बात करेंगे। तो ह्वेन सांग ने मोरध्वज को किस नाम से बोला था, तो मोरपाला, ये आप याद रखिए, मोरध्वज यानी कि कोटद्वार। अब सुनिए बारह प्रश्न, क्या आप लोग कहते हैं कि प्रश्न की संख्या कम है। जब उत्तराखंड का गठन हुआ या जब उत्तराखंड राज्य का निर्माण हुआ, जैसे भी प्रश्न एग्जाम में आए बिल्कुल घबराना नहीं है। जब उत्तराखंड राज्य का गठन हुआ या निर्माण हुआ उस समय उत्तर प्रदेश या फिर यूपी के मुख्यमंत्री कौन थे। अब बहुत से लोग गलत करेंगे, मुलायम सिंह यादव करेंगे, मायावती करेंगे और करेंगे, पर इसका सही उत्तर है राजनाथ सिंह। राजनाथ सिंह जो कि अभी कौन से मंत्री हैं वर्तमान में, वर्तमान में कौन से मंत्री हैं वो हैं दोस्तों रक्षा मंत्री।
तो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, तेरहवें क्वेश्चन की तरफ। अगला है कुली बेगार आंदोलन के समय कुमाऊं कमिश्नर कब कौन था? कुमाऊं कमिश्नर कौन था जब कुली बेगार आंदोलन? अब आपको याद होगा कुली बेगार कब, 1921 के समय। तो कौन था उस समय? डाइबिल। डाइबिल याद रखिए, एग्जाम में पूछा गया था डाइबिल। चौदहवां प्रश्न सुनिए कि नंदा के जागर, ये भी पूछा गया, नंदा के जागर एक पुस्तक है, ये आपको बताने की किसने लिखी है। तो नंदा के जागर, तो जागर गायिका कौन? बसंती बिष्ट। बसंती बिष्ट, ये आप याद रखिए, नंदा के जागर बसंती बिष्ट। पंद्रहवां क्वेश्चन सुनिए, वन अनुसंधान संस्थान के मुख्य प्रवेश द्वार का नाम है। वन अनुसंधान संस्थान यानी कि देहरादून की एफआरआई की बात चल रही है, फॉरेस्ट रिसर्च इंस्टीट्यूट की, तो इसका जो मुख्य प्रवेश द्वार है उसका नाम क्या है, ये भी एग्जाम में पूछा गया था। तो इसका नाम हो जाएगा दोस्तों क्या, ब्रांडिस गेट या ब्रांडिस, ब्रांडिस गेट है उसका नाम। तो ये आपको बिल्कुल याद रखना है, वन अनुसंधान संस्थान के मुख्य प्रवेश द्वार का नाम है ब्रांडिस गेट। अगर आपको ये पता था तो आप ये कमेंट बॉक्स में बता दीजिए आखिरी क्वेश्चन कि कार्बेट, कार्बेट जो कि अभी कार्बेट के बारे में बताया था मैंने आपको, कार्बेट का प्रवेश द्वार का नाम क्या है, कार्बेट का प्रवेश द्वार का नाम क्या है, ये आपको कमेंट बॉक्स में बताना है, तो ताकि मुझे पता लगे कि दोस्तों जो आखिरी क्वेश्चन था, क्योंकि आखिर आखिर तक वीडियो किस किस ने देखी करके। तो मिलेंगे कल एक नई वीडियो के साथ। तो thank you friend, thank you so much.